Good morning students, how are you? Hope you are good and healthy. Now let's start your Hindi work and open your Hindi book Runjhun की सुलेख माला। आज हम अपने तीसरा स्वर करेंगे जो है ई। ठीक है, कौन सा स्वर है ये? ई। ई से इमली, ई से इमली। ठीक है, लेकिन उससे पहले बच्चे आपने यहाँ पे डेट ज़रूर मेंशन करना है। ठीक है, यहाँ पे डेट और राइट साइड में H W, H W means homework. तो ये आपने डेट एंड होमवर्क ज़रूर मेंशन करना है जब भी आप कोई भी वर्क करते हैं। ठीक है, उसके बाद अब हम ये ई बनाना सीखेंगे। तो मैं ये आपको एक अलग पेज में वाइट पेपर में बड़ा बड़ा बना के दिखाती हूँ कि ये कैसे बनाना है हमने। तो सबसे पहले हम एक स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे छोटी, उसके बाद आपने इसको घुमा के कर्व लाइन बनाते हुए नीचे लेके आना है ऐसे। फिर इसकी एक छोटा सा सर्कल ऐसे बनाते हुए इसकी एक स्लैंटिंग लाइन बना देंगे और ऊपर हम इसके स्लीपिंग लाइन। तो ये हमारा बन गया ई। ठीक है, एक बारी मैं आपको फिर से बताती हूँ। यहाँ पे आपने स्टैंडिंग लाइन बनानी है, फिर ये आपने घुमाना है इसको, इसे नीचे लेके आना है इसको घुमाते हुए आपने, और यहाँ से एक सर्कल बनाते हुए एक स्लैंटिंग लाइन बनानी है और इसके ऊपर यहाँ पे स्लीपिंग लाइन करनी है। तो ये हमारा बन गया ई इमली। ठीक है, आपको समझ आ गया है ना? तो ऐसे ही आपने इस पेज में भी ये ई इमली बनाना है। ओके, तो ये आज आपका हिंदी का होमवर्क है, आज आपने इसे कंप्लीट करना है। Okay, okay then bye.